मिनी लंदन मैक लुस्की गंज प्रकृती की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार आईए अपने यादकार लम्हों को बिताईए ड्रीम डेस्टिनेशन में राजधानी राची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन राची में मुर्गा खाने के सौकिंग लोगों के लिए चिकेन टेबल की सुरवात हुई है जहां चिकेन के तरह तरह के आइटम मौजूद है परिवार के साथ मुर्गा खाने की चाहत हो तो आप पहुंच जाएए चिकेन टेबल चिकन टेवल का सुबाराम राची के विधायक सीपी सिंग और डिप्टी मेयर संजीव विजवर्गिय ने किया अगर आप नौन बेज के सौकीन है तो जाहिर है आपका ध्यान चिकन पे जायेगा और चिकन के अगर आप सौकीन है तो ऐसे में राजधानी राची के चिकन टेवल में जरूर जायेगा राजधानी राची में चिकन टेवल के तहट कई प्रकार के चिकन मौझूद है यहां पे कई प्रकार के चिकन की विराइटीज मौजूद हैं जो आपके पूरे परिवार और आपको भरपूर स्वादिस्थ भोजन का एहसास दिलाएंगी ऐसे में चिकन टेबल में आकर आप निश्चित रुप से अपने परिवार के साथ एक अजब सा सुकून महसूस करेंगे और साथ ही स्वादिस्थ बेंजनों का आनंद भी लेंगे राजधानी राची के जेल रोड इस्थेट चिकन टेबल में आकर आप अजीब सी अनुभूती महसूस करेंगे अगर आप संडे का दीन हो तो यहाँ पे आनंद ले सकते हैं अपने सा परिवार चिकन टेबल में वैट कर चिकन की कई भिरोल्टियों का लुप्त उठा सकते हैं तो ऐसे में चिकन टेबल का उदगाटन राजधानी राची के विधायक सीपी सिंग ने किया है और इसके साथ ही राजी नगर निगम के डिप्टी मेयर संजीव विजयवरगी ने इस इलाके में चिकन से सम्मंदित आवसकताओं को पूर्ती करने के लिए चिकन टेबल की आवसकता बताई है मैं सिर्फ इत्रा ही काना चाहूँगा कि कुछ नया होना चाहिए एक ही तरह का चीजे होने से फिर उतो सारे होटलों में मिल ही रहे है ग्रांकों के लिए कुछ नया होना चाहिए और मैं समझता हूँ कि इन्होंने खोला है तो कुछ सोचकर ही खोला होगा और कुछ अच्छा करने के लिए ही खोला होगा मेरी और से सुबकामनाय है या होटल खूब चले लोग इसके श्वाद का लुट्फ उठाए और ये छोटा होटल खोले है है बड़ा होटल खूलें दिनों दिन बरगति करें अंत्य में यहीं कहूंगा चरहएवेती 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 का चुक्ता है बढ़े चलोग बढ़े चलोग है है यह होटल को मालिक है खुद तो कमाएंगे ही कई लोगों को रुधियार भी देने का काम कर रहे है तो सबसे बड़ा बात यह है एक खुशी की बात यह है कि रुधियार देने वाला बन रहे हैं इसके लिए इन्हें धेर सारी बढ़ाई गया है सबसे पहले तो मैं संचालक दोनों युवा साथी को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं कि जिनोंने एक ऐसे कंसेप्ट का यहां सुरुवात किया है क्योंकि यह जो छेतर हम देख रहे हैं कि जादतर छात्राओं का आवागमन सबसे जादा है यहां होस्टल्स की भी संक्या बहुत जादा है साती सात में रोड के नजदीक रहने के कारण मुझे लगता है कि इनके बैपार को दिनों दिन को त्रोकतर विकास इनका होगा ऐसा इनके कारिच्छित्र को देख के लगता है मैं बहुत-बहुत बधाया सुपकामना दूगा जिस तरह से राची बढ़ रहा है जिस तरह से राची में आवगवन लोगों की बढ़ रही है और जिस तरह का एजुकेशन हब यहां बन रहा है इस तरह की आऊ सकता भी है कि हम काउंटर में भी आचुकी मैंने जैसा पूछा था कि इन लोग घर पे होम डिलिवरी भी करेंगे तो ये एक ऐसी फैसलिटी है जिससे कि हम अपने बैपार को काउंटर के साथ साथ होम फैसलिटी के माध्यम से बढ़ा सकते हैं लोगों को भी सुविदा दे सकते हैं अपने उपारजन की भी रास्ता को तै कर सकते हैं तो मेरी धेर सारी सुबकामना है इनके माध्यम से रोजगार भी उपलब्द होगा लोगों को अच्छा भोजन भी प्राप्त होगा और इस पूरे छित्र में एक जो पूर्ती घट रही थी उसको ये पूरा करने का काम करेंगे मेरी योट से देर सारी सुबकामना बदा है हम बनाते हैं बैतर भविश्य जब दूरती है आज जब धकती है सास जब रूरते हैं अपने मोमोरता है जवाना जब अंगलाई लेता है संकल्प फिर बनती है कहानी बनते हैं अनमित निसां देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्तां